देखो नेक्स्ट थ्योरम आपके पास fundamental theorem of homomorphism on modules. इसमें ये क्या कहता है कि टी कोई भी हमारे पास क्या है, टी बल्कि क्या है, ऑन टू homomorphism है, ठीक है, या फिर टी कोई भी homomorphism है एम ऑन टू, यानी कि टी कोई भी एक मैपिंग है एम से लेके एन तक, और ये मैपिंग कैसी है, पहली बात तो ये homomorphism है, दूसरी बात ये कहता है ऑन टू है, सच that kernel T किसके इक्वल है, ए के इक्वल है, यानी कि जो यहाँ पे कर्नल लिखा गया है किसके इक्वल है, क्योंकि कर्नल इतना बड़ा बड़ा सा हो जाता है लिखने में, तो इसने इसको नाम दे दिया ए का। तो हमें ये कहता है कि हमें क्या प्रूव करके दिखाना है, जो एम बाई ए होगा ना वो हमारे पास आइसोमॉर्फिक है एन के, यानी कि मैं कोई भी एक मैपिंग लेके चलूँगी एम बाई ए से लेके एन तक और मैं उसको प्रूव करके दिखा दूँगी, क्योंकि टी तो ऑलरेडी गिवन है ना, T from M to N तक कोई मैपिंग गिवन है पहले homomorphism ऑन टू, तो टी तो इसका नाम है, लेकिन हमें प्रूव करके दिखाना है एम बाई ए है ना एन के आइसोमॉर्फिक है, तो मैं इसको कोई और मैपिंग का नाम देती हूँ साई का। अब देखो इस मैपिंग को हमें क्या प्रूव करके दिखाना है कि एम बाई ए है ना एन के आइसोमॉर्फिक है, आइसोमॉर्फिक होने के लिए क्या होना चाहिए इस मैपिंग को, आइसोमॉर्फिज्म, और आइसोमॉर्फिज्म के लिए क्या क्या प्रूव करके दिखाना पड़ेगा, पहली बात तो homomorphism, फिर वन वन ऑन टू। अगर मैं ऐसा प्रूव कर पाती हूँ तो हम क्या बोल देंगे, जो एम बाई ए है ना वो एन के आइसोमॉर्फिक है, तो यानी कि इस बार हमारे पास क्या ये एक मैपिंग गिवन होगी, लेके चलेंगे, इसको डिफाइन कर देंगे, पहले इसको वेल डिफाइन प्रूव करेंगे, फिर इसको homomorphism, फिर वन वन, फिर ऑन टू, फिर हम बोल देंगे मैपिंग आइसोमॉर्फिज्म है, तो हमारे पास जो एम बाई ए है ना वो एन के आइसोमॉर्फिक हो जाएगा। ये है हमारा मतलब कि बेस जो हम बना के चलेंगे, और गिवन सिर्फ क्या है, टी एम से लेके एन तक homomorphism और ऑन टू। तो देखो इसके लिए फिर से हमने क्या किया, जो हमें प्रूव करना उसके लिए एक मैपिंग कंसीडर कर ली। अब आपको ये बताने की जरूरत नहीं है एम बाई ए के अंदर किस टाइप के एलिमेंट होंगे, स्मॉल एम प्लस में कैपिटल ए टाइप के, जहाँ पे स्मॉल एम किसका मेंबर होगा, कैपिटल एम का। तो सबसे पहले हम वेल डिफाइन शो करेंगे। वेल डिफाइन के लिए क्या करते हैं, डोमेन के कोई भी दो एलिमेंट इक्वल लेके चलते हैं और लास्ट में उनकी इमेजेज को इक्वल दिखा देंगे, और वन वन में उल्टा होता है, इमेजेज इक्वल लेके चलते हैं, एलिमेंट इक्वल दिखाते हैं। तो देखो पहले वेल डिफाइन प्रूव करें तो एलिमेंट्स को इक्वल लेके चल पड़ी। अब देखो मैंने क्या किया, इस एम टू को इधर ले आई तो क्या बन गया M one minus M two plus A, और हमें पता है अगर A plus H equal to में एच आ जाए तो ए किसमें बिलोंग करता है, एच में। तो यहाँ से देखो आपके पास क्या आ गया, यहाँ से आपके पास आ गया, क्योंकि M one minus M two plus A equal to में ए था, तो by result A plus H equal to H, M one minus M two किसमें बिलोंग कर गया, ए में, बट ए किसका नाम था, कर्नल का नाम था, यानी कि M one minus M two किस में जा रहा है, कर्नल ऑफ टी में। कर्नल ऑफ टी में कौन जाएगा, कैपिटल एम के वो मेंबर, टी है यहाँ पे ना कि साई, कैपिटल एम के वो सारे मेंबर जिनके ऊपर टी लगाऊं और दूसरे ग्रुप की आइडेंटिटी आ जाए। एन की आइडेंटिटी क्या है, जीरो, क्योंकि जो टी मैपिंग है वो एम से लेके एन तक है। ओके, तो यहाँ से देखो हमारे पास क्या है, ये कह रहा है कर्नल टी में, तो यानी इसके ऊपर टी लगाने पर दूसरे ग्रुप की आइडेंटिटी आ गई। अब देखो जो टी है, जो टी मैपिंग है वो कैसी थी, वो एम से लेके एन तक homomorphism थी, और homomorphism एडिशन पर अलग अलग हो जाती है, ये आपको पता ही है। अब T M one minus T M two equal to zero, यानी T M one equal to में टी एम टू, और टी एम वन हमारे पास क्या था, देखो इस मैपिंग को जब हमने डिफाइन किया था यहाँ पे देखो T M one, T M one है यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा psi M one plus A. अगर टी एम टू है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा साई एम टू प्लस में ए। तो यहाँ पे देखो हमारे पास यही आ गया, टी एम वन की जगह पे तो क्या आ गया psi M one plus A, और टी एम टू की जगह पे क्या आ गया psi M two plus A. फिर अब हमने वेल डिफाइन तो शो कर दिया, क्या लेके चलते हैं एलिमेंट इक्वल लेके चले थे, उनकी इमेजेज बराबर दिखा दी। अब homomorphism के लिए क्या लेके चलते हैं, डोमेन के कोई भी दो एलिमेंट लेके चलूंगी और साई को उनके ऊपर अलग अलग कर दूंगी, तो दोनों एलिमेंट को अब हमें पता है कि एडिशन किस तरह होती है। अगर मान लो मैं एम बाई आई की बात करूं, अगर ए प्लस आई हो और प्लस में बी प्लस आई, तो उनकी एडिशन कैसे खुलती है, ए प्लस बी और प्लस में आई, ऐसे खुलते हैं। मैंने क्वेश्चन मॉड्यूल जब कराया था तो इसको ऐसे कर लिया, ठीक है। अब देखो जो हमने डिफाइन किया था, जो साई मैपिंग थी एम प्लस ए को किस पे मैप करवा रही थी, टी ऑफ एम पे, तो ये टी कर दिया। लेकिन जो टी मैपिंग थी एम से लेके एन तक वो कैसी थी, homomorphism थी, तो वो अलग अलग हो गई। अब ये जैसे हमने डिफाइन किया था, कैसे डिफाइन किया था, साई एम प्लस ए को क्या डिफाइन किया था, टी ऑफ एम, तो टी एम वन किसके इक्वल हो जाएगा, psi M one plus A, T M two किसके इक्वल हो जाएगा, साई एम टू प्लस ए। तो हमने क्या कर दिया, एडिशन पे अलग अलग करके दिखा दिया। अब सेकंड बात आती है कि स्केलर मल्टीप्लिकेशन पे। स्केलर मल्टीप्लिकेशन पे से एक रिंग का मेंबर और एक एम बाई ए का ले लिया। उसके बाद देखो अब हमने क्या किया था, क्वोशेंट मॉड्यूल में जब हमने प्रोडक्ट के रिस्पेक्ट में ऑपरेशन खोला था कैसे था, आर एम प्लस में ए था, तो इसको ऐसे लिख लिया। अब देखो साई एम प्लस ए को किस में मैप कराता है, टी एम पे। अब ये किसका मेंबर है, ये एम का मेंबर है, ये तो बताने की जरूरत नहीं क्योंकि एम मॉड्यूल है वो स्केलर मल्टीप्लिकेशन के अंदर क्लोज है। तो कह रहा है जब साई लगाते हैं ना, साई जब एम बाई ए के मेंबर पे ऊपर लगाते हैं तो वो टी ऑफ मेंबर देता है एम का, और टी क्या है हमारे पास homomorphism है, तो हमारे पास स्केलर बाहर आ जाएगा और ये आ गया। अब टी एम को क्या लिखते हो, साई एम प्लस ए, यानी स्केलर मल्टीप्लिकेशन पे भी ओपन हो गया, तो साई कैसी होगी, homomorphism. अब हमें क्या शो करके दिखाना है, वन वन, वन वन के लिए क्या लेके चलते हैं, किन्हीं भी दो एलिमेंट की इमेजेस को इक्वल लेके चलते हैं और हम इन एलिमेंट को इक्वल दिखा देंगे। इमेजेस को इक्वल लेके चल पड़े, psi of M one plus A का मतलब क्या है, by define T of M one, इसका मतलब क्या है टी ऑफ एम टू, इसको इधर ले गए, टी हमारे पास homomorphism बाहर आ गया। अब किसी भी एलिमेंट की इमेज जीरो आ जाए तो एलिमेंट किस में जाता है, ए में कह लो या फिर किस में कह लो, कर्नल ऑफ टी में। तो यानी कि क्या हो गया, कर्नल ऑफ टी में चला गया। M one minus M two plus A. अगर मैं ये कह रही हूँ अगर ए ए में है तो ए प्लस, एक मिनट भाई, अगर मेरा ए एच में है तो ए प्लस एच को मैं क्या लिख सकती हूँ, एच लिख सकती हूँ ना। तो यहाँ पे देखो M one minus M two plus किस में है, ए में है, तो M one minus M two plus A को क्या लिख सकती हूँ, ए लिख सकती हूँ। फिर मैं इस एम टू को इधर ले गई तो मैंने क्या दिखा दिया कि दो एलिमेंट की इमेज बराबर लेके चलते हैं, एलिमेंट इक्वल दिखा दिया, तो वन वन हो गया। नेक्स्ट हम शो करके दिखाएंगे ऑन टू। ऑन टू के लिए मैंने क्या किया, मैंने यहाँ से जो टी एक मैपिंग थी कहाँ से कहाँ तक थी, एम से एन तक, मैंने यहाँ का एक मेंबर उठा लिया एन। तो कह रखा है सिंस टी तो लेकिन क्या थी, ऑन टू थी, अगर टी ऑन टू थी तो पक्का यहाँ पे कोई एक एलिमेंट रहा होगा भाई, क्योंकि ऑन टू के लिए क्या होता है, हर एक यहाँ के कोडोमेन के एलिमेंट के लिए प्री इमेज एग्जिस्ट करते हैं। तो कह रहा है T of M equal to में एन, तो कहता, कहता है कि आल्सो अगर T of M equal to में एन है ना, टी ऑफ एम का मतलब क्या है, psi of M plus A, तो यानी कि आपने क्या किया, टी की हेल्प से आपने क्या दिखा दिया, एन की इमेज किसमें दिखा दी, एम बाय ए में दिखा दी। तो यानी कि हमारे पास क्या हो गया, अब तुम सोचोगे मैडम हमें तो इसकी दिखानी थी मैपिंग, तो हमारे पास हाँ एन की दिखानी थी ना, तो एन का तो मेंबर लिया था, लेकिन मैंने टी की हेल्प से उसका मेंबर दिखा दिया था एम में, और एम की हेल्प से हमने किसमें दिखा दिया, एम बाय ए में। यानी कि कुल मिला के हमने कोडोमेन का एलिमेंट लिया था और एम बाय ए में उसकी इमेज दिखा दी, तो साई ऑन टू हो गया, तो साई वन वन भी हो गया, ऑन टू भी हो गया, होमो। तो आइसोमॉर्फिज्म, आइसोमॉर्फिज्म होते हैं हम क्या लिख देंगे, एम बाय ए किसका आइसोमॉर्फिक है, एन के। तो ये था हमारा थ्योरम का प्रूफ।